ये आई तो थी बड़ी जोश में, लेकिन जैसे ही इन्होंने बिग बॉस 17 के घर में कदम रखा, इन्होंने अपने तेवर ही बदल लिये। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आईशा खान की, जिन्होंने अभी हाल ही में बिग बॉस 17 के घर में as a wild car entry ली है। Model and Social Media Influencer, आईशा का claim to fame बस इतना सा है कि वो अपने आपको मुनावर फारुकी की girlfriend या फिर half girlfriend बता रही है। उनकी माने तो मुनावर has been unfaithful to her, as he was and is in relationship with other women. अब जैसे ही मैड़िम बिग बॉस 17 के घर में आई, मुनावर की तो सारी कहानी जूटी लगने लगी। लेकिन आईशा के बदलते तेवरों नहीं housemates को, बलकि audience को भी पूरा confuse कर दिया। Within 24 hours, it was clear that आईशा had entered the show only for publicity. मुनावर आईशा को two time या फिर three time कर रही होंगे, लेकिन आईशा भी कुछ कम नहीं निकली। क्योंकि माडम आईशा की बिग बॉस में entry के बाद, उनके so-called boyfriend ने social media पे आईशा और उनकी Instagram चाट अपलोड कर दी, जिसमें it was very clear that आईशा को safe for safe publicity चाहिए थी. ये सारे ड्रामे, ये सारे नाटक जो आईशा ने किये, was only to get an entry in the big boss house. उनके boyfriend ने तो यहां तक कह दिया कि आईशा धोके बाज और बेवफा हैं, वो जो भी बोल रही है, वो सब जूट है, कौन सच बोल रहा है, कौन जूट, ये तो वो लोग ही जाने, लेकिन हमें तो big boss के makers पे हरानी हो रही है, क्योंने ये सब करके मिल क्या रहा है, कोई भी रहा चलते आजाता है, कुछ भी बोल देता है, ये इतने desperate हैं कि उसे अपने शो में entry दे देते हैं, इस week makers ने ये टेलिफोन वारा टास्क करा तो दिया, लेकिन इस बार फिर से शो की creative team मूँ के बल गिर गई, हमें तो लगता है इस पूरी team को कुछ सालों के लिए ब्रेक देना चाहिए, क्योंकि मैने पिलिट कर करके इनके दिमागों ने काम करना बंद कर दिया है, बेरहाल इस week रिंकु धवन, आईशा खान, अभी शेक कुमार और नील भट नॉमिनेटेड हैं, और हमें यकीन है कि अगर वोटों के अधार पर eviction हुआ, तो रिंकु will be evicted, और makers ने कुछ अपनी चलानी चाही, तो आईशा भी इस गेम से आउट हो सकती है, वैसे आईशा अगर इस गेम से अब चली भी जाती है, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, क्योंकि उन्हें जितना content देना था, जितनी नौटंकी करनी थी, वो कर चुकी है, अब तो बस वो घर के कोनों में मुनावर से प्यार भरी बाते करती नजर आती है, आपकी क्या रहा है आईशा खान के बारे में, आप हमें अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखके भेजे, and for all the latest happening in the entertainment world, do like, share and subscribe to our channel, because we at Bombay Blues celebrate entertainment.